लेट स्टार्ट कोशन अब फेट्ट इन्होंने कहा हमें इक्वीलेट्र ट्रेंगल ड्रॉब करनें इक्वीलेट्र ट्रेंगल क्या उत्ट है जीसके तीनों साइज एक्कोल होती है किका हमने जिए रफ स्केच द्रौ कर लिया अब इंप सी इसके एंच साइड हो गया है क्यों क्योंगी क्यों कि एश इक्विलेटर ट्रेक दा है तो सबसे एक हम्ने लाइन हमने स्केल से ड्रॉब कर लिए अब हमने क्या करने सिक्सेंटिमेटर ताम पस ऑपन कर लिए बी पॉइंट पर रखने हैं और एक आप के लगा देने हैं कि यह दोनों साइट्स भी क्या है जहां पर यह कट करती है वह पॉइंट हो गया हमारा ए और हमने ए को बी से जोइन कर देने हैं और एक उसी से भी जोइन कर देने हैं को यह भी सिक्सेंटिमेटर और यह भी तो बन गया एक विए टेंगर clear let's see now question no. 6 question no. 6 यह थैं construct an equator triangle having a parameter 15 cm हमें क्या करने है एक equator triangle रो अको करने है जिसका प्रेंगल का फोंग लाएं साइड वन प्लस साइड तू प्लस साइड थी इस इवर तू 15 सेंटिमितर अब यह लेट कर लेटे है इसकी जो साइड वन है वो कितनी है एक्स है क्योंकि इक्विलेटर ट्रेंगल है तो तीनों साइड क्या होंगी इसकी इक्वल हो जाएंगी मतलब तीनों एक्स एक्स है चीकिए अगर इसको प्लस करें एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स कितना होगा थ्री एक्स इसी पर टू 15 तो एक्स कितना आगया मारा 15 बाइ 3 यह जो 3 है इसके नीचे आगया तो यहां पर एक्स कितना है मर पस 5 सेंटिमेटर मींज इसकी जो साइड बान है side 1 है हो कितनी आगी 5 cm means side 1, side 2, side 3 3 मर्कष कितनी आगी 5 cm यह भी 5 cm और यह भी 5 cm और यह भी 5 cm देखें यह मटbn हैंगे यह यह A B C इसकी 3 मर्कष 5 cm तो अपनी इसको तो सबसे पहले हम BC द्राओ कर लें 5 cm इसको हम यहां द्राओ कर लिए BC 5 cm चीक है अब देखो मैंने से मिस्टेक कर दी मैंने क्या मिस्टेक कर दी जो भी है वो लाइन के साथ अब मुझे यहां पता नहीं लेगा कि मेरा जो पॉइंट है वो कमा है तो मुझे इसको दुबारा क अब हमने 5 cm अब हमने 5 cm अपने कमपस ओपन की बी पे रखा एक लगाया सी पे रखके दूसरी आख लगा दी तो यह भी मारी 5 हो गई AB 5 है और AC मेरी कितनी हो गई 5 cm तो यह हो गया हमारा ट्रेंगल ABC इक्विलेटिव ट्रेंगल वो साइड इस 5 cm अब हूस परामेटर इस 15 cm किया हिए ुजर यह हमारा गाय आप इसको जब कंपस से स्केल से कंपस से तो मैं आत लगाया कंपस सीज्ब सूर जोट सको तो बिल्कुल स्टेट लाइन हाँगी यह तोड़ी से टेड़ी होगी है आप इसको स्केल से बनाओगे तो बिल्कुल पॉफेक्ट वैए लेट साट नाओ कोश्य नबर सेवन कोश्य नबर सेवन देख अंस्टर्प्त एंगल एवी सी इन वीच एवी 3 सेंटीमिटर वी सी 5 सेंटीमिटर एंगल बी 60 डिगरी find the length of third side हमें क्या करना है इसमें third side को measure करना है सबसे पहले हम इसका रफ्सकेश बना लेंगे यह हमें रफ्सकेश बना लिया A B C A B कितना है 3 सेंटीमिटर B C 5 सेंटीमिटर एंगल B हमारा कितना है 60 डिगरी और A C को हमने scale से measure कर देना है यह कितने सेंटीमिटर है करते हैं इसको construction तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यह साइड है नीचे B C इसको ड्रॉब कर देंगे हमने B C ड्रॉब कर ली कितने सेंटीमिटर 5 सेंटीमिटर आपने scale या scale पे आपको जो जीरो लिपके है वहां से start करेंगे और 5 सेंटीमिटर तर दूस्टा पॉइंट रखेंगे इसको लाइंट को जॉइन कर देंगे ड्रॉब कर देंगे अब नहीं क्या करना है एंगल B पे 60 डिगरी यह जो पॉइंट वी है यहां पे 60 डिगर बना पोइंट पे सब्सक्राइब फोड़ी सी उपन करेंगे इस पॉइंट पे और उतनी रेडियस से एक आपके लावी और इस आपकों में वी पॉइंट से जोहन कर दिया यह मारा आपिया 60 डिगरी कहेंगे अब हमारा एपॉइंट यहां होगा अब एभी कितने सेंटीमेटर है थ्री सेंटीमेटर अब हमने क्या करने है थ्री सेंटीमेटर को अपर लगने है बी पॉइंट पर रखने है और यहां पर कट लगाने है यह कितने सेंटीमेटर कट लग हुआ है आप कोशिन के को गए रहा है फाइंड लेंद अफ तर्ड साइड अब यहां पे अपनी स्केल रखने है आपने एसी और एसी को मेज़र करके लिख दें कितना आएगा इस चैण आपका 4.3 cm आजाएगा बाकर आप मेजर करके देख दो और यहां पे मेजर करके लिख दो कि कितने सेंटेमेटर है तो बाइद मेजरीं अविए बाइद मेजरीं एसी इकल टू 4.3 cm बाक्या आप देख लिए नभलें ठीक है लेट्स स्टार्ट नाओ नेक्स्ट कुश्चिन लेट्स स्टार्ट कुश्चिन नंबर एक एक कुश्चिन है कंस्ट्रक्टेट रेंगल एवी सी इन वीच एंगल सी 90 डिगरी एंड एसी इपल टू बी सी 3 सेंटिमेटर देखो इसका रफ्सकेश चुना लेते हैं अब हम आपर स्ट्रेंगल क्या है ए बी सी एसी और बी सी माई पर कितनी है तीन तीन सेंटिमेटर है यह भी 3 और यह भी 3 और एंगल जो सी है कितने है अब हम पर देखे एंगल सी 90 डिगरी एसी 3 सेंटिमेटर और बी सी 3 सेंटिमेटर यह भाल प्रस रफ्सकेश है इसको नहीं यह आपिए ड्रॉपर देने हैं तो सबसे पहले हम यह जो राइन हैं सी भी ड्रॉ कर लेते हैं यह थ्री सेंटीमेंटर की मैंने सी भी लाइन ड्रॉ पर लिए हैं अब सी के उपर नाय के लिए कि हम कोशिश करेंगे जो हमारा एंगल बन रहा है वह हम कंपस से बना है जिस बच्चे को बिल्कुल नहीं आरा हो अपने अगल डी से भी बना सकते है वर ट्राइट रोड़ एंगल विद कंपस तो कैसे तरह देखो सबसे पहले हमने यहां पर कंपस रखनी है तोड़ी सी कंपस पूर के हमने एक आपके अगा देनी है फिर उस कंपस को इस पॉंट पर रखके फर्स्ट आर फिर से किना पहल यहां पर रखना है कंपस को यहां पर यहां पर रखने है यहां पर रखके दूसरी अग्या देनी है जो आपकी रेडियेश ऑपने घू अपने पर यहां रखा देनी है जहां पर दोनों आप करते हैं उस पॉइंट को जोई करना है सी से आप जब इसको कांपस पेंसिल से बनाओगे यह बिल्कुर पॉफेक्ट नाइंग लेती बनेगा अब हमारे पॉइंट जो ए है वह नहीं हमाएं अब बीसी हमारे किते थी सेंटिमेटर अब हमने एसी को थी स सेंटिमेटर और सीपे रखनी है है सीपे रखने है एक आग लगा देना है तुब आपके लिए इस आपके नीचे पर बी आ जाते हैं तो बढ़ाव मत आपने अपना पर आपके आपके यह यहां और यह जहां पर भी वह कट करते हैं कर देंगे अगर यहां कट कर लिया तो कोई बार नहीं चीक है यह मेरा एक पॉइंट हो जाए अब हमने क्या करने है इस एक पॉइंट को बीकॉइंट से जोईंट कर देंगा तो यह हमारी A सी 3 cm होगी और जो C B है यह भी 3 cm होगी आप इसको यह मारा ट्रेंगल होगी है ABC राइट रहेंगल कौन से ट्रेंगल होगया राइट रहेंगल A, C, B या A, B, C जैसे मचे इसको बोल सकते हैं ठीक है हैंस राइट रेंगल A, B, C इस है होगे यह मारा राओ यह राइट रेंगल क्योंकिस में एक एंगल आइटिक निका था एक साइट 3 सेंटिमेटर और दूसी साइट बे 3 सेंटिमेटर थी लेट सी नाओ नेक्स मेशन लेट साइट कुछिन अपना आए राइट राइट रेंगल D E F इनविच E F 6 सेंटिमेटर एंगल E 70 डिग्री और एंगल F 60 डिग्री फाइंड रेंगल D ठीक है हम लेकते हैं इसका रफ स्केश्ट्रो गरते है हमने क्या करने हैं त्रैंगल D E F ड्रोगर ने है जीस में हमें E F किकन सेंटिमेटर दिया है 6 सेंटिमेटर अगल E हमें D è 7 के डिग्री और अगल F दिया हमें 60 डिग्री और अगल D की मेशनमेंट हमें बताने हैं तो लेट्स चार्ट सबसे पहले हम क्या दरेंगे एएफ जो लाइन है इसको ड्रॉब लिए हमने यह लाइन एफ अब अब हमने एपूइंट के उपर स्वेंटी डिग्री का इंगल गना अब आमने यहां पर पर लेख की यह में अब दिए को देखेंगे तो जैसे मैं यह अपनी दे ए पॉइंट पर रखें चीक है इसमें आपके ऊपर भी नंबर गीवन होते हैं और नीचे भी यह बन होते है इसका इधर जीरो गीवन है यहां से हमारे 10, 20, 30, 40, 50 यह एंगल दी और यहां पर 90 जी बन होते हैं तो यह जो पॉइंट है यह लाइन के इस लाइन के बिल्कुल उपर आएगा और यह जो लाइन है यह लाइन के बिल्कुल उपर और यह जो लाइन है हमारे यह लाइन नीचे भी लाइन को कबर करेंगे देखो यह मैंने यह पॉइंट पर रख दी अपने फ्री अब यह जीरो आगे नीचे बनाने अब जीरो से में स्टार्ट हो जाओंगी जीरो 10 20 30 40 50 60 70 पे मैंने एंगल ड्रॉब कर देना है ठीक है आप अपने जो स्केल लेकर बिल्कुल स्टेट लाइन आए लिए स्केल लेकर आपने 70 के एंगल बना देना है कि यह मारा एकिल बन जहें रहा है तो यहां पर देखो बाहर की तरफ जीरो आपनी रखके देखो जीरो 10 20 30 40 50 मुझे कितने गवन आए 60 का तो मैं यहां पर 60 डीर कैंगल ब्रॉबर दूनी और इसको उपर दक देखों यह दोनों जो आपकी रेज हैं इस पॉइंट पर काटा रहा है दी अब आपना दी यहां रखकर मेंजर करणू कि एंगल कितने डिगरी क्या देखों यह हैं यह एक्जेक्ट मेरा 50 डिगरी का बन रहा है तो मिदेंगे बाय मेंजरेंग एंगल D is equal to 50 डिगरी यह मारा आंसर आगया और यह हमारा जो एंगल बन गया यह मारा जो एंगल बन गया D E F जिसके अंदर E F जो वो 6 cm एंगल E 70 डिगरी और F जो है 60 डिगरी है और बाय मेंजरेंगल D कितना है 50 डिगरी लेट्स साथ कुश्य नमबर टेन कुश्य नमबर टेन कुश्य नमबर टेन से मैं पास का सब्सकेट एंगल ABC इन वीच AB 5 cm एंगल A 40 डिगरी और C 45 डिगरी फाइंगल B हमने इस तरफ स्केट ड्रॉब लिया ABC यहां पर हमें AB 5 cm गीवन है एंगल A 40 डिगरी और C हमें 45 डिगरी गीवन है अमें एंगल B की जो मेजर मेंटा है को हमें फाइंगल B कितने डिगरी है ठीक है सबसे बहले हमने क्या करना है हमने AB लाइन को नीचे ड्रॉब कर देना है हमने AB ड्रॉब कर ली कितने cm रही है 5 cm अब हमने यहां पर अपनी D रखी एंगल पर ठीक है और 40 डिगरी का इंगल बना दिया है कि देखो यह मारी डी है यह डी हमें रखी लाइन इधर जा रही हमारी राइक है इन साइड में तो वहारा जो जीरो है वन दबल साइड है तो मैं 0 10 20 30 40 डिगरी पर पॉइंट लगा के हमने विए एंगल यह हमारा इव हमारा इंगल इसकी फॉइंट में इसकर इसकिक लेंग और हमें गीवर नहीं है तो मिक्या करना पढेगा एंगल को फाइंड करना पढ़ेतेख एंगल कसे पैसे लेहीं को इसे दिग्री में से हम इन दोनों एंगल को प्लस करती है माइनस करते हैं कि 45 प्लस 40 कितना होगे 85 डिग्री वागें से 85 माइनस करेंगी तो कितना आजाएगा 95 तो एंगल भी हमारा आज़ा 95 तो हमनी क्या करने यहां पे अपनी डी रख दूंए अब हमारे लाइन इधर जा रहें लग्रेंग साइड में तो यह बहार वाला जो जीरो यहां से स्टार्ट जो जीरो टेन ट्वेंटी थाटी फॉर्टी बीच में आगे मारा 90 90 के बाद फोड़ा सा 95 अब है कि अब हम इस जो दोनों जी जो रही है एक्स और भी जहांपर भी अट कर्णी वह जोंग हो जोपॉंट होगा है यहांत हमें दो एंगल कर दिया ना कर दिया अपने आपके 45 वह जाएगा बस हमारा इंगल आगया A B C in which angle is 40-degree angle B 95-degree ठीक है और C यह लिखना है तो लिख दूद नहीं तू रहे तो यह मारा बंगे थेंगल A B C Let's see now the next question Let's see last question of this exercise Question number 11 Constructed triangle ABC In which AB 4 cm BC 3 cm And AC 5 cm Measure angle B What type of triangle is this? तुमने सबसे पहले क्या करने है? इसका रब स्केच्च रोब कर लेने है A, B, C यह मैंने triangle हो गया? A, B 4 cm BC 3 cm और AC 5 cm यह 3 sides हमें गिवन है हमें क्या खाने है? angle B measure करने है और यह बताना है जो ट्रेंगल है किस type का प्रगल है? Let's see now start सबसे पहले हम क्या करेंगे? BC line को draw कर लेंगे यह हमने BC line draw कर ली 3 cm Clear? अब हमने क्या करना है? अब हमने उनको जोइन कर देना है यह कुछ इस type पर triangle आपका बन जाएगा यह 4 cm और यह 5 cm तो आप यहां पर देखो यह बेल्कुल स्टेट लाइन आएगी तो आप यहां पर अपना D रखो D रखो यह एंगल कित्ते डिग्री का आए? यहां आपका 90 डिग्री के अंगल आए अगर यह हमारा 90 डिग्री के अंगल आए एक triangle जिसमें एक अंगल 90 डिग्री का हो उसको कौन सा आइगल होते? राइट रेंगल तुम यहां पर क्या लिग्री के अंगल B इस इक अंगल 90 डिग्री ट्रेंगल A, B, C इस M ट्रेंगल A, B, C इस A राइट रेंगल इस कोशिन में उसने हमसे दो कोशिन पूछे है मेजर एंगल B हमने बटा दिया है एंगल B जो आइट डिग्री का है दूसरा कोशिन पूछा है वट टाइप ऑफ ट्रेंगल इस तो मैं लिख दिया है ट्रेंगर A, B, C इस राइट रेंगल धोरो कोशिन के अंजर हमार रपस यहांपे होगे तो यह था हमारा लास्ट कैस्ट्रमेंट 11.2 हाँ जी यह थी मारी assignment 11.2 अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें आगी शेयर भी करें ताटी दूसरी बच्चों का भी फायता हो जाए अगर इससे लेटिड आपके माइन में कोई भी कोश्चिन है डाउत है या कोईरीज है तो आप कमेंट बॉक्स मुझे मुझे बता सकते हैं मिलतें नेक्स वीडियो में तब तक लिए गुड़ बाई